तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों आज हम नामा के मूल तत्व भाग एक, कक्षा बारह। तो दोस्तों कल हमने एग्जाम्पल नंबर तेईस की गिनती की थी। आज हम एग्जाम्पल नंबर चौबीस की गिनती करेंगे और हम एग्जाम्पल से लेके स्वाध्याय के जितने भी क्वेश्चन है प्रवेश के, वो सारे के सारे गिनेंगे। तो स्टार्ट करेंगे क्योंकि चैप्टर आठ मार्क्स का है और इसके अंदर से ऑप्शन भी पूछा जाता है और एक मार्क का सवाल जवाब भी पूछा जाता है। तो टोटल दस मार्क का चैप्टर है ये। तो हम एक भी क्वेश्चन इसके छोड़ेंगे नहीं। तो स्टार्ट करेंगे आज क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर चौबीस। कान्हा और कविसा दो अनुपात तीन के प्रमाण में लाभ हानि बांटने वाले साझेदार है। अब उन्होंने कविसा को, सॉरी, कान्हा और कविसा ने पालकी को प्रवेश दिया है। अब दाखिले की कंडीशन बता रहा हूं दोस्तों कि हमें यानी लास्ट क्वेश्चन गिना था हमने, तो उसके अंदर तो नया अनुपात हमें दे दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे हमें नया अनुपात नहीं दिया गया है। हमें पहले ही क्वेश्चन यानी समायोजन में बताया है कि कान्हा ने अपने भाग का एक यानी एक बटे दो भाग और कविसा अपने भाग का एक चौथाई भाग पालकी के पक्ष में त्याग करेगा, बराबर त्याग करेगी। ओके, तो आज हम फिर से स्टार्ट करेंगे और ये क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं तो जो हमारा स्टेप है उसी के आधार पर हम क्वेश्चन को गिनेंगे। तो स्टार्ट करेंगे दोस्तों। सबसे पहले पेज नंबर 188 पे हमें क्वेश्चन दिया गया है। सबसे पहले हम लिखेंगे दोस्तों पूंजी, जो पुरानी पक्की तलपट में हमें पूंजी दी है, कान्हा की पूंजी है अस्सी हजार, तो यहां पे लिखेंगे शेष आगे लाए। तो हमारे पास पूंजी है दोस्तों अस्सी हजार और कविसा की पूंजी है एक लाख। स्टेप नंबर एक कंप्लीट हुआ। सबसे पहले हम पूंजी लिखेंगे। फिर स्टेप नंबर दो में दोस्तों अनामत और अनामत संबंधित समायोजन। तो हमें यहाँ पे आकस्मिक अनामत दी गई है, तो उससे रिलेटेड कोई समायोजन है तो हमें समायोजन में चेक करना होगा। तो उससे रिलेटेड समायोजन में कोई समायोजन नहीं दिया गया, तो आकस्मिक अनामत हम पुराने अनुपात में साझेदारों के बीच में बांट देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे आकस्मिक अनामत खाता। आकस्मिक अनामत खाता है पंद्रह हजार। तो दोस्तों हम पंद्रह हजार को बांट देंगे दो तीन के अनुपात में, तो पंद्रह हजार इंटू दो बटे पाँच, तो यहाँ पे होगा छह हजार और तीन बटे दो करेंगे तो यहाँ पे होगा नौ हजार। हो गया। उसके बाद दोस्तों हमारे पास कारीगर मुआवजा फंड दिया गया है, वो भी अनामत में गिना जाता है। तो कारीगर मुआवजा अनामत फंड <clears throat> यहाँ पे हमें चालीस हजार दिया गया है और उसके ऊपर समायोजन दिया गया हमें। तो दोस्तों हमने कारीगर मुआवजा फंड देने के लिए अभी तक अनामत के तौर पे चालीस हजार जमा करके रखे हुए पेड़ी में, लेकिन समायोजन नंबर सात में हमें दिया गया है कारीगर मुआवजा पेटे रुपया पचास हजार का दायित्व मंजूर रखना है। यानी हमने अनामत के तौर पे सिर्फ चालीस हजार जमा के रखे, लेकिन दायित्व हुआ, दायित्व हमारा हुआ पचास हजार, यानी दस हजार और भी ज्यादा चुकाना हुआ तो नुकसान होगा। तो यहां पे लिखेंगे कारीगर मुआवजा अनामत, यहाँ पे दायित्व हुआ हमारा पचास हजार, लेकिन हमारे पास कितना है देने के लिए चालीस, यानी दस हजार हमारा नुकसान हुआ, दायित्व बढ़ गया। तो मैं पुनः मूल्यांकन खाते के नियम रिपीट कर रहा हूं। तो संपत्ति में वृद्धि हो तो जमा लिखेंगे, संपत्ति में वृद्धि हो तो कमी लिखेंगे, दायित्व में वृद्धि हो तो उधार लिखेंगे, बराबर है। तो दायित्व में अगर कमी होती है तो जमा लिखेंगे। फिर से संपत्ति में अगर वृद्धि होती हो तो हम जमा लिखेंगे, संपत्ति में कमी होती हो तो उधार लिखेंगे, दायित्व में वृद्धि है तो पुनः मूल्यांकन के उधार लिखेंगे और दायित्व में कमी है तो जमा लिखेंगे। अब हमारा दायित्व बढ़ जाता है दस हजार से, तो यहां पे लिखेंगे कारीगर मुआवजा फंड खाता दस हजार। उसके बाद दोस्तों हमें दिया गया है विनियोग अनामत, और हमें विनियोग भी दिया गया है दोस्तों संपत्ति में तीस हजार। तो विनियोग की बात करें तो हमारे पास विनियोग कितना है, तो यहाँ पे मैं गिनती करूंगा दोस्तों विनियोग से रिलेटेड।
विनियोग। विनियोग दोस्तों हमारे पास तीस हजार है और विनियोग अनामत हमें दिया गया है, विनियोग अनामत हमें दिया गया है बारह हजार। अब हमने अनामत को यानी विनियोग में कभी भी नुकसान हो तो उसकी भरपाई के लिए हमने बारह हजार विनियोग अनामत जमा करके रखे हुए। अब समायोजन में ये कह रहे हैं कि विनियोग की बाजार कीमत, समायोजन नंबर सिक्स, विनियोग की बाजार कीमत रुपया पंद्रह हजार है, जो बही में लिखनी है दोस्तों। कहां पे लिखनी है? बही में। तो देखो विनियोग की कीमत हमारी तीस हजार है और बाजार कीमत हो गई, बाजार कीमत हमारी पंद्रह हजार हो गई। तो नुकसान हुआ हमें सिर्फ पंद्रह हजार का। तो यहाँ पे जो नुकसान हुआ पंद्रह हजार का, उसकी भरपाई हम कहां से करेंगे? तो विनियोग अनामत फंड में से पंद्रह हजार। लेकिन हमारे पास यहाँ पे भरपाई करने के लिए अनामत की जो रकम जुटाई थी वो सिर्फ बारह हजार है, तो हमें और भी तीन हजार नुकसान हो रहा है। तो हम जो विनियोग की बाजार कीमत है और इसकी एंट्री दे देंगे। तो यहाँ पे देखो विनियोग में हमें तीन हजार का नुकसान हो रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे विनियोग नुकसान खाता तीन हजार और यहाँ पे लिखेंगे संपत्ति लेना में विनियोग तीस हजार और आज उसकी बाजार कीमत कितनी हो गई? पंद्रह हजार। तो विनियोग जो घट गई कीमत है यानी कमी कितनी हुई? तो विनियोग में कमी हुई दोस्तों पंद्रह हजार की। अब उसके आगे देखो दोस्तों, पूंजी हो गया, अनामत और अनामत संबंधित समायोजन हो गए।
अब हम ख्याति देखेंगे तो ख्याति हमें पक्की तलपट में नहीं दी गई है तो हम उसकी कोई एंट्री नहीं करेंगे। उसके बाद अवास्तविक संपत्तियां, तो अवास्तविक संपत्तियां भी नहीं दी गई है। तो उसके बाद हमें नफा नुकसान भी नहीं दिया गया है, तो रोकड़ पब्लिक बैंक दिया गया है तो हम यहां पे लिख देंगे शेष आगे लाए। तो शेष आगे लाए दोस्तों हमारे पास रोकड़ पब्लिक बैंक है चौदह हजार, तो हम यहाँ पे लिखेंगे चौदह हजार। अब दोस्तों इसके आगे हर समायोजन की दो एंट्री देंगे हम। तो यहाँ पे दोस्तों देखो एक चार सोलह के दिन उन्होंने पालकी को नए साझेदार के रूप में निम्नलिखित शर्तों से प्रवेश दिया। कान्हा अपने भाग का एक बटे दो भाग और कविसा अपने भाग का एक चौथाई भाग पालकी के पक्ष में त्याग करेगी। ओके, तो सबसे पहले हम जो पालकी नया सा, नए साझेदार है तो उसको कितना हिस्सा मिला और इन्होंने कितना त्याग किया उसकी गणना करेंगे। तो भाग का भाग दिया हो तब उसका मतलब ये होता है कि उनके हिस्से में से भाग निकाल के देना है। तो यहां पे देखो कान्हा और कविसा, कान्हा का हिस्सा है पुराना दो बटे पांच और कविसा का हिस्सा है तीन बटे पांच। तो दोस्तों यहाँ पे इंटू कान्हा ने एक बटे दो भाग का त्याग किया और कविसा ने एक बटे चार भाग का त्याग किया। अब हम इन दोनों को गुणा कर देंगे, दो इंटू एक दो और पांच दूनी दस, तीन इंटू एक तीन और पांच इंटू चार बीस। अब इनके बटे में जो रकम है वो सेम नहीं है, तो एलसीएम के लिए हम इनको सेम कर देंगे। तो दो बटे दस और तीन बटे बीस, तो हम यहाँ पे एलसीएम लेंगे, यहाँ पे दो से गुणा करेंगे और यहाँ पे एक से। तो यहाँ पे ऊपर अंश और बटे में दोनों जगह गुणा करेंगे तो चार बटे दस, सॉरी चार बटे बीस और तीन बटे बीस, यानी इन दोनों का त्याग का अनुपात होगा दोस्तों चार अनुपात तीन। अब इन दोनों ने मिलके पालकी को हिस्सा दिया, पालकी, पालखी को हिस्सा मिला दोस्तों तो कान्हा के पास से मिला चार बटे बीस और कविसा के पास से मिला तीन बटे बीस। ऐसे दोनों का हिस्सा मिलाकर पालखी को टोटल सात बटे बीस का हिस्सा मिला। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, सॉरी, समायोजन नंबर दो में पीढ़ी की ख्याति का मूल्यांकन अस्सी हज़ार रुपया किया गया है। और तीसरे समायोजन में लिखा है कि कान्हा और कविसा उन्हें प्राप्त ख्याति में से पचास परसेंट ख्याति निकाल लेंगे। और यहाँ पे लास्ट समायोजन में लिखा हुआ है, पालखी पूंजी के रूप में एक लाख बीस हज़ार और अपने भाग की ख्याति की रकम रोकड़ में लाएगी। ओके तो सबसे पहले हम एंट्री दे देंगे कि पालखी कितनी पूंजी ला रही है, एक लाख बीस हज़ार। तो नकद आए तो उधार बाजू लिखेंगे, रोकड़ खाते के उधार बाजू लिखेंगे, पालखी के पूंजी खाते एक लाख बीस हज़ार। यहाँ पे उधार और यहाँ पे लिखेंगे दोस्तों जमा बाजू रोकड़ ऑब्लिक बैंक खाता। एक लाख बीस हज़ार पालखी पूंजी के रूप में ला रही है तो एक लाख बीस हज़ार लिखेंगे उसकी रकम। अब दोस्तों उसके आगे पालखी उसके हिस्से की ख्याति की रकम ला रही है तो पालखी को हिस्सा कितना मिला? सात बटे बीस। अब पालखी पालखी की ख्याति होगी दोस्तों अस्सी हज़ार इंटू सात बटे बीस। तो अस्सी हज़ार इंटू सात बटे बीस तो अट्ठाईस हज़ार ख्याति की रकम पालखी रोकड़ में लाएगी। और जो पुराने साझेदार ने जो पालखी को अपने हिस्से में से त्याग किया कान्हा और कविसा ने, तो उनका अनुपात है चार अनुपात तीन। तो इस अनुपात में ये लोग ख्याति की रकम जो पालखी ला रही है वो ले जाएँगे। तो इंटू चार बटे सात, तो यहाँ पे होगा दोस्तों सोलह हजार।
और यहाँ पे होगा बारह हजार। यानी पालकी ख्याति की रकम ला रही है और कान्हा और कविसा ले जाएँगे, तो इनकी एंट्री देंगे। सबसे पहले ख्याति की रकम आ रही है तो यहाँ पे लिखेंगे ख्याति के प्रीमियम खाते, तो अट्ठाईस हजार होगा। यहाँ पे उधार होगा तो यहाँ पे पूंजी खाते में दोस्तों जमा होगा ख्याति प्रीमियम खाते, यहाँ पे आएगा सोलह हजार और यहाँ पे आएगा दोस्तों बारह हजार। यानी हमें जो सेकंड समायोजन दिया गया है वो पहले समय यानी लास्ट वाले समायोजन से संबंधित है, बराबर। सिर्फ हमें कंफ्यूजन करने के लिए उसे समाय उस समायोजन को नौवें नंबर पर रख दिया है। अब हमने यहाँ पे ख्याति प्रीमियम खाते की एंट्री दे दी। अब उनके हिस्से में पेड़ी में ख्याति आ गई। अब इस ख्याति की 50% रकम तीसरे समायोजन में लिखा हुआ है कि कान्हा और कविसा ये जो रकम मिली है उसकी 50% रकम वो पेड़ी में से निकाल के ले जाएँगे। ओके, तो पेड़ी में से अगर कोई साझेदार रुपये ले जाता है तो नकद घटती है, नकद जाए तो जमा, रोकड़ आए तो उधार, जाए तो जमा। तो रोकड़ ऑब्लिक बैंक खाते के जमा बाजू लिखेंगे, रोकड़ जा रही है तो कान्हा आधी रकम लेके जाएगा, कान्हा के पूंजी खाते और कविसा के पूंजी खाते आधी रकम। तो आधी रकम कितनी होगी इसकी? तो इसकी होगी आठ हजार और इसकी होगी छह हजार। यहाँ पे दोस्तों नकद खाते के जमा बाजू तो सेकंड एंट्री होगी पूंजी खाते के उधार बाजू लिखेंगे रोकड़ ऑब्लिक बैंक खाते ख्याति, तो यहाँ पे आठ हजार और छह हजार। उसके बाद दोस्तों पहला समायोजन कंप्लीट हो गया, दूसरा समायोजन कंप्लीट हो गया, तीसरा भी कंप्लीट हो गया। अब चौथा समायोजन यहाँ पे लिखा है यंत्रों पर 10% की दर से घिसाई अपलिखित कीजिए। अब हमारे पास दोस्तों देखो यंत्र दिया गया हमें पक्की तलपट में पचास हजार, तो पक्की तलपट में यहाँ पे लिखेंगे यंत्र पचास हजार उसके ऊपर घिसाई गिनेंगे दोस्तों हम पांच हजार, टेन परसेंट के दर से, तो हमारे पास यंत्र बचा पैंतालीस हजार। अब हमने यंत्र पे घिसाई गिनी तो धंधे का खर्च होगा, यानी खर्च या नुकसान हो तो हम उधार लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे यंत्र की, यंत्र के घिसाई खाता, तो पांच हजार। उसके बाद देनदारों में से छह हजार डूबत ऋण के रूप में अपलिखित करो और पंद्रह परसेंट डूबत ऋण अनामत का प्रावधान कीजिए। ओके, तो यहां पे लिखेंगे दोस्तों देनदार, देनदार दोस्तों हमारे पास है यहाँ पे छियासठ हजार, डूबत ऋण रखेंगे दोस्तों छह हजार, साठ हजार बचे, पंद्रह परसेंट की दर से डूबत ऋण अनामत रखना है, यानी साठ हजार के पंद्रह परसेंट करेंगे दोस्तों अब हम नौ हजार, तो यहां पे आएगा इक्यावन हजार। अब इन दोनों की एंट्री देनी है दोस्तों हमें। तो देखो जो डूबत ऋण पिछले साल का हो ना, तो हम ये डूबत ऋण में से डूबत ऋण अनामत देखो हमें पक्की तलपट में पूंजी दायित्व में दिया गया है। अगर डूबत ऋण अनामत अगर पिछले साल का हो तो डूबत ऋण में से उसे घटा देना है। तो हमारे पास यहाँ पे डूबत ऋण कितना है, खाता यहाँ पे है छह हजार, उसके अंदर से पिछले साल का हम घटा देंगे तीन हजार, तो यहाँ पे आएगा तीन हजार। और डूबत ऋण अनामत भी धंधे का खर्च है तो नौ हजार। उसके बाद दोस्तों छठा समायोजन कंप्लीट हो गया है, सातवां भी समायोजन हमने कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद आठवां समायोजन, लेनदारों में से 10% लेनदार को नहीं चुकाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये फायदा हुआ, दायित्व घट गया। तो लेनदार हमारे पास है पचास हजार के, तो यहां पे लिखेंगे दोस्तों लेनदार पचास हजार। उसके अंदर कमी हुई कि अब हमें टेन परसेंट लेनदार चुकाने नहीं है, तो पांच हजार अब हमें चुकाने नहीं है, तो कितना होगा पैंतालीस हजार। तो फायदा हुआ हमें, तो हम यहां पे लिखेंगे लेनदार खाता पांच हजार। उसके बाद दोस्तों समायोजन नौ वो भी कंप्लीट हो चुका है। अब जिस संपत्ति और दायित्व पे समायोजन नहीं है, ऐसी संपत्ति और दायित्व पक्की तलपट में उसी दिशा में उतनी ही रकम से एक बार हमें दर्शानी है। तो चेक करेंगे। सबसे पहले पूंजी तो हमने लिख ली, आकस्मिक अनामत भी लिख ली, कारीगर मुआवजा अनामत फंड भी लिख लिया, विनियोग अनामत भी लिख लिया, लेनदार भी लिख लिया हमने, और डूबत अनामत की एंट्री भी यहाँ पे तीन हजार से दर्शा दी। उसके बाद संपत्ति लेना में दोस्तों मकान हो गया या बाकी है, तो बाकी है तो यहाँ पे लिखेंगे मकान, मकान बाकी है तो मकान लिखेंगे यहाँ पे हम। मकान है दोस्तों एक लाख दस हजार। उसके बाद यंत्र हो गया है, स्टॉक बाकी है तो स्टॉक भी दर्शा देंगे। तो स्टॉक है दोस्तों तीस हजार। उसके बाद देनदार हो चुका, रोकड़ ऑब्लिक बैंक भी हो चुका है और विनियोग भी हो चुका है। तो दोस्तों हम सबसे पहले आप पुनः मूल्यांकन खाता क्लोज करेंगे। तो दस हजार प्लस तीन हजार, पांच हजार, तीन हजार और नौ हजार, यहाँ पे टोटल होगा पुनः मूल्यांकन खाते का तीस हजार। यहाँ पे भी लिखेंगे तीस हजार। तो यहाँ पे हानि हो रही है हमें, तो हानि है दोस्तों दोनों के बीच में बांटा जाएगा कान्हा और कविसा।
हानि है दोस्तों तीस में से पांच गए पच्चीस हजार, इसे हम बांटेंगे पुराने अनुपात में, तो पुराना अनुपात है दो अनुपात तीन, दो बटे पाँच, पच्चीस हजार इंटू दो बटे पाँच यानी दस हजार होगा, और यहाँ पे आएगा पंद्रह हजार। यहाँ पे जमा बाजू दिया गया हानि यानी हानि हमें मिली, तो यहाँ पे जमा बाजू है तो पूंजी खाते में हम दर्शाएंगे दोस्तों उधार बाजू। यहाँ पे जमा है तो यहाँ पे उधार लिखेंगे, पुनः मूल्यांकन खाता हानि, तो यहाँ पे लिखेंगे दस हजार और पंद्रह हजार। अब यहाँ पे टोटल करेंगे तो यहाँ पे आएगा एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार। अंतिम शेष निकल के आएगी दोस्तों इनकी, शेष आगे ले गए, अंतिम पूंजी एक लाख बीस हजार। टोटल करेंगे कविसा का एक लाख, फिर नौ हजार और बारह हजार, तो टोटल निकल के आ रहा है एक लाख इक्कीस हजार। यहाँ पे भी लिखेंगे एक लाख इक्कीस हजार। माइनस करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आएगा एक लाख, फिर अस्सी हजार, छह हजार, सोलह हजार, तो एक लाख दो हजार। उसमें से माइनस कर देंगे दोस्तों हम अठारह हजार, तो यहाँ पे आएगा चौरासी हजार। तो दोस्तों इनकी अंतिम पूंजी निकल के आ रही है चौरासी हजार, एक लाख और एक लाख बीस हजार। उसे हम पक्की तलपट में पूंजी दायित्व में दर्शाएंगे। पूंजी कान्हा, कान्हा, कविसा और पालकी। यहाँ पे एक लाख बीस हजार पालकी में, उसके बाद कविसा में एक लाख है और चौरासी हजार कान्हा में। इन सब का टोटल करेंगे दोस्तों तीन लाख चार हजार। अब रोकड़ ऑब्लिक बैंक खाते को क्लोज करेंगे हम और उसकी अंतिम शेष ढूंढेंगे। तो यहाँ पे चौदह हजार, एक लाख बीस हजार और अट्ठाईस हजार। तो एक लाख बासठ हजार इसकी टोटल हो रही है कुल योग। इसका टोटल होगा एक लाख बासठ हजार। उसके अंदर से दोस्तों माइनस कर देंगे हम आठ हजार और छः हजार, यानी इनके धंधे में अंतिम शेष नकद निकल के आ रही है। शेष आगे ले गए एक लाख अड़तालीस हजार। एक लाख अड़तालीस हजार संपत्ति लेना में लिखेंगे दोस्तों। तो यहाँ पे रोकड़ ऑब्लिक बैंक एक लाख अड़तालीस हजार। अब इन दोनों बाजू का टोटल कर देंगे, तीन लाख चार हजार, सॉरी तीन लाख चार हजार, फिर पचास हजार और पैंतालीस हजार। तो पक्की तलपट का कुल योग निकल के आ रहा है दोस्तों तीन लाख निन्यानवे हजार। आप संपत्ति लेना में भी चेक कर लेंगे और दोनों बाजू का अगर इक्वल है तो आंसर सही होगा। तो यहाँ पे भी तीन लाख निन्यानवे हजार आंसर निकल के आ रहा है। तो इसी टाइप का क्वेश्चन भी है दोस्तों स्वाध्याय में, तो मैं यहाँ पे होमवर्क के तौर पे आपको दे रहा हूँ। अगर आंसर नहीं आया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको करवा दूंगा, बराबर। तो कल के जैसा जो क्वेश्चन है वो था क्वेश्चन नंबर नौ, यहाँ पे होमवर्क के तौर पे होमवर्क क्वेश्चन नंबर स्वाध्याय में नौ। और अगले वीडियो में देखेंगे दोस्तों एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फाइव।